नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सीएम Hemant ने भाजपा को हड़काया। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भाजपा को आड़े हाथों लिया है। उन्होंने बीजेपी को खरी खरी सुनाते हुए कहा कि समय आने पर करारा जवाब दिया जाएगा। वे शनिवार को नई दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई में हो रहे सीएम और सीजे कॉन्फ्रेंस में शामिल होने पहुँचे थे। Hemant ने कहा है कि केंद्र सरकार पर Jharkhand का एक लाख तीस हजार करोड़ रुपए बाकी है। यह भुगतान जल्द से जल्द हो जाए तो हम राज्य की कई परेशानियों का निदान खुद व खुद कर लेंगे। राज्यों के मुख्यमंत्रियों और हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीशों के संयुक्त सम्मेलन में वे पूरे जोश खरोश में नजर आए। बता दें, इन दिनों Jharkhand की सियासत संकट से घिरी हुई है। सीएम हेमंत सोरेन पर खदान लीज मामले में ऑफिस ऑफ प्रॉफिट और जनप्रतिनिधित्व कानून उन्नीस सौ इक्यावन के तहत कार्रवाई की संभावना भी जताई जा रही है। Jharkhand की राजधानी रांची व हजारीबाग समेत कई जिलों में मौसम का मिजाज बदल गया है। बता दें, इससे भीषण गर्मी से लोगों से राहत की सांस मिली है। चिलचिलाती धूप के बाद रांची में आसमान में बादल छा गए हैं। इससे तपती गर्मी से लोगों को राहत मिली। हजारीबाग जिले में मौसम का रुख बदला और रिमझिम बारिश भी हुई है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि पाँच मई तक आसमान में आंशिक बादल छाए रहेंगे, में गर्जन के साथ बारिश होगी और इस दौरान वज्रपात की भी आशंका जाहिर की गई है। सीएम पीएम की दिल्ली में हुई आमने सामने मुलाकात। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन नई दिल्ली में केंद्र सरकार द्वारा आयोजित राज्यों के मुख्यमंत्रियों और उच्च न्यायालयों के मुख्य न्यायाधीशों के संयुक्त राष्ट्रीय सम्मेलन में शनिवार को शामिल हुए। मुख्यमंत्री ने कहा कि वह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस विचार से पूरी तरह सहमत हैं कि स्थानीय समुदायों तक पहुँच और पारदर्शिता सुनिश्चित करने के लिए स्थानीय स्तर पर न्यायालयों में स्थानीय और क्षेत्रीय भाषाओं को बड़े पैमाने पर बढ़ावा दिया जाना चाहिए। सम्मेलन में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने न्यायिक संस्थानों को मजबूत करने के लिए Jharkhand सरकार की प्रतिबद्धता को साझा किया। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि हमने कई स्तरों पर अदालतों के बुनियादी ढांचे को बढ़ावा देने सहित कई काम किए हैं। सीएम Hemant सरकार में दोगुना से भी अधिक हुए पेंशन योजना के लाभुक। राज्य में बड़े पैमाने पर विभिन्न पेंशन योजनाओं से लोगों को लाभ मिला है और लाभुकों की संख्या में कई गुना बढ़ोतरी हुई है। बता दें, राज्य पेंशन योजना के तहत दो वर्ष में लाभुकों की संख्या छः लाख साठ हज़ार आठ सौ इकहत्तर से बढ़कर चौदह लाख चौंतीस हज़ार तीन सौ चौदह हो गई है। मुख्यमंत्री राज्य वृद्धावस्था पेंशन योजना के तहत नए वृद्ध लाभुकों की संख्या में पाँच लाख सतहत्तर हज़ार चार सौ छब्बीस की वृद्धि दो वर्ष में दर्ज की गई है। इकतीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक इस योजना का तीन लाख पैंतालीस हज़ार एक सौ अड़सठ वृद्धजन लाभ ले रहे थे।
मई महीने में 11 दिन बैंक रहेंगे बंद। साल का पांचवा महीना बैंक छुट्टियों के साथ शुरू हो रहा है। त्योहारों के मौसम में यदि बैंक से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण कार्य हैं तो ध्यान में रखते हुए करना चाहिए, क्योंकि मई के पहले सप्ताह में तीन दिनों के लिए बैंक बंद रहेंगे। बता दें, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट के तहत इस महीने चार छुट्टियाँ हैं, जबकि बाकी सात विकेट लीव है। ग्राहक अभी भी बैंक की छुट्टियों के दौरान ऑनलाइन बैंकिंग सेवाओं का उपयोग करने में सक्षम होंगे। राष्ट्रीय राज्य कर्मचारी महासंघ की बैठक 14 मई को त्रिपुरा में। राष्ट्रीय राज्य कर्मचारी महासंघ की बैठक 14 और 15 मई को त्रिपुरा में आयोजित होगी। बैठक में पुरानी पेंशन योजना बहाली को लेकर अहम फैसला लिया जाएगा। यह जानकारी Jharkhand राज्य कर्मचारी संघ के प्रदेश अध्यक्ष धर्म प्रकाश सिंह ने दी है। उन्होंने बताया कि राष्ट्रीय समिति की बैठक में शामिल होने को लेकर शनिवार को राज्य संघ की बैठक हुई। इसमें चर्चा हुई कि 2004 से पुरानी पेंशन योजना खत्म कर नई पेंशन योजना शुरू कर दी गई है। इस फैसले के विरोध में कई बार संघ ने प्रदर्शन भी किया है। अब निर्णय लिया गया है कि देश भर के राज्य कर्मचारी एकमत होकर प्रधानमंत्री और सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों के नाम ज्ञापन सौंपेंगे। मुख्यमंत्री की भी नहीं सुन रहे अफसर। विभागीय मंत्री के रूप में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भी स्वीकृति दे दी थी। गृह व विधि विभाग ने भी अनुशंसा भेज दी थी, लेकिन कार्मिक विभाग ने पिछले करीब नौ महीने से सीमित परीक्षा समाप्त करने संबंधित फ़ाइल को लटका कर रखा है। इसका असर यह हो रहा है कि एक एकड़ प्रोन्नति के योग्य एएसआई बिना दरोगा बने ही सेवानिवृत्त हो जा रहे हैं। बताया जा रहा है कि ऐसे सेवानिवृत्त एएसआई की संख्या 250 से अधिक है, जिन्हें नियमतः दरोगा बन जाना चाहिए था। ये एएसआई वर्ष उन्नीस सौ बयासी से छियासी के बीच सिपाही के पद पर बहाल हुए थे और उन्हें 2020 के पहले ही दरोगा बन जाना चाहिए था। उपायुक्त से वार्ता के बाद टाना भगतों का आंदोलन खत्म। Jharkhand के लातेहार में चार दिनों से चल रहा टाना भगत समुदाय का आंदोलन शनिवार को समाप्त हो गया। संविधान का हवाला देकर टाना भगत Jharkhand पंचायत चुनाव रद्द कराने की मांग को लेकर 26 अप्रैल से आंदोलन कर रहे थे। उपायुक्त अबू इमरान से वार्ता के बाद आंदोलन कर रहे टाना भक्तों ने विरोध प्रदर्शन रोक दिया है। उपायुक्त ने धरना स्थल पर टाना भक्तों को संबोधित करते हुए कहा कि आपकी मांगों से राज्यपाल, मुख्यमंत्री, पंचायती राज मंत्री, लातेहार विधायक, मनिका विधायक व मुख्य सचिव को अवगत करा दिया गया है। प्रतिनिधिमंडल की राज्यपाल से मुलाकात कराई जाएगी। डीजीपी नीरज सिन्हा पर बाबूलाल मरांडी ने उठाई अंगुली। सेवानिवृत्ति के बाद डीजीपी नीरज सिन्हा का 11 फरवरी 2023 तक सेवा विस्तार लगातार चर्चा में हो रहा है। यह चर्चा अब सोशल मीडिया ट्विटर पर भी आ गया है।
भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने शनिवार की दोपहर महालेखाकार की रिपोर्ट के आधार पर ट्वीट किया और लिखा कि सुना है कि राज्य पुलिस के डीजीपी बिना वेतन के काम कर रहे हैं। महालेखाकार ने उन्हें 31 जनवरी यानी उनकी वास्तविक सेवानिवृत्ति के बाद वेतन पर्ची निर्गत ही नहीं किया है। उन्होंने अपने ट्वीट में यह आरोप भी लगाया है कि राज्य का डीजीपी बिना वेतन के काम करेगा, वहां कोयला, बालू, पत्थर, जमीन की चोरी नहीं होगी तो क्या होगी। जेपीएससी मुख्य परीक्षा का परिणाम घोषित। Jharkhand लोक सेवा आयोग ने सातवीं सिविल सेवा मुख्य परीक्षा का परिणाम शनिवार को जारी कर दिया है। इसमें कुल 802 अभ्यर्थी सफल घोषित हुए हैं, जो साक्षात्कार में शामिल होंगे। साक्षात्कार आयोग कार्यालय में 9 मई से 16 मई तक आयोजित होगा। सातवीं सिविल सेवा मुख्य परीक्षा 11 से 13 मार्च तक रांची के 11 केंद्र पर हुई थी। इस तरह आयोग ने एक माह सत्रह दिन में ही इसका परिणाम जारी कर दिया है। धन्यवाद।